आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ब्रेड से बनने वाला एक बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता, जो उम्मीद करती हूँ आपको बेहद पसंद आएगा क्योंकि ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है। सबसे पहले आपको एक बड़ा बोल लेना है और इसमें एक बड़े साइज़ के प्याज को बारीक कट करके डाल देना है। अब यहाँ पर मैंने दो टमाटर लिए हैं, इन्हें भी बारीक कट करके डाल दिया है और साथ ही मैं इसमें अब डाल रही हूँ दो हरी मिर्च, इन्हें बारीक कट करके डालें। आधा चम्मच इसमें जा रहा है अदरक अदरक को मैंने घिस के डाला है। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा लहसुन भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया और यह इसमें जा रहे हैं मसाले, तो आधा चम्मच डाल दिया है नमक, आधा चम्मच जा रहा है इसमें लाल मिर्च पाउडर और ये इसमें जा रहा है एक चौथाई चम्मच Garam Masala. अब आप सारी चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे और इसके बाद यहाँ पर मैंने लिया है एक आलू जिसे मैश कर लिया है। एक उबले हुए आलू को छील कर मैश कर लिया है और ये इसमें डाल दिया है। इसे मिक्स कर लेते हैं। बहुत ज़्यादा आलू डालने की ज़रूरत नहीं है, एक ही आलू काफ़ी होगा। तो यहाँ पर देखिए हमने मिक्स कर लिया और बहुत ही बढ़िया मसाला हो चुका है तैयार। अब देखिए ये मैंने ली है ब्रेड। आप वाइट या ब्राउन जो भी ब्रेड लेना चाहें वो ले सकते हैं। तीन ब्रेड ली हैं मैंने और ये जो ब्रेड है ना, इन्हें हम पानी डालकर थोड़ा सा गीला कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा पानी डाल दिया है और अब आप इन्हें इस तरह हाथों से मैश कर लें। इनमें हमने पानी डाल दिया है तो ये सॉफ्ट हो गई हैं, बहुत ही इजीली ये ब्रेड ऐसे मैश हो जाएंगी। तो देखिए सारी ब्रेड को हमने मैश कर लिया है और अब ये जो ब्रेड है ना, हमें इस मिक्स में डाल देनी है। आलू का जो मसाला तैयार किया है ना, इसमें हम इसे डाल देंगे। तो ब्रेड डाल दी और ब्रेड डालने के बाद आप इसे बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे। ये जो ब्रेड है, आलू, प्याज, टमाटर है, सारी चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो जानी चाहिए। तो ये देखिए नाश्ता बनाने के लिए हमारा जो मिक्स है वो पूरी तरीके से तैयार है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको लेनी है दो चम्मच मैदा। एक अलग से बाउल लिया है और इसमें दो चम्मच मैदा ली है मैंने और इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। एक चौथाई चम्मच नमक डाला है और एक चौथाई चम्मच इसमें डाल दिए हैं मैंने Chilli Flakes और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। Chilli Flakes ना हो तो स्किप कर सकते हैं, इसकी जगह थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डाल सकते हैं। इसे मिक्स कर लें बहुत अच्छे से और अब आप इसमें डालें पानी और इसकी एक स्लरी बनाकर तैयार कर लें। बहुत अच्छे से इसे मिक्स करेंगे, इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। ये देखिए इस तरह इसे तैयार कर लेना है। अभी ये थोड़ा सा गाढ़ा है तो थोड़ा पानी और डाल दिया है और अब ये परफेक्टली तैयार हो चुका है। अब यहाँ पर देखिए हमने ये लिए हैं Bread Crumbs. मैंने दो ब्रेड को मिक्सी के जार में डालकर पीसकर ये Bread Crumbs तैयार किए हैं। अब आपको अपने हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगा लेना है और ये जो आलू ब्रेड वाला मिक्स है इसमें से थोड़ा सा डो लेना है और इस तरह हाथों के बीच में रखकर गोल गोल बॉल बनाकर इस तरह से चपटा कर लें।
ये जो हमारा डो है ना, आलू और ये ब्रेड वाला, ये हल्का सॉफ्ट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर अब इसके ऊपर मैंने Bread Crumbs लगा लिए और इसे मैंने मैदा वाली स्लरी में डाल दिया है और इसके ऊपर हमने स्लरी लगा ली और फिर से इसके ऊपर हम लगाएंगे Bread Crumbs. आप इसी तरीके से करेंगे तो नाश्ता बहुत ही अच्छा क्रिस्पी बनके तैयार होगा। तो ये देखिए फिर से मैंने Bread Crumbs लगा लिए हैं, अच्छी तरीके से कोट कर लिया है इसे। तो चलिए इसे हम प्लेट में रख देते हैं और इसी तरह पूरा नाश्ता आपको बनाकर करना है तैयार। अब यहाँ पर एक पैन में ऑयल मैंने पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल मीडियम हॉट है और गैस का फ्लेम भी मैंने मीडियम रखा है। अब पैन में आपको ये नाश्ता रख देना है। एक बार में जितने पीसेस आ जाएं आप उतने इसमें रख दीजिए और मीडियम फ्लेम पर लगभग एक डेढ़ मिनट के लिए इन्हें एक तरफ से सिकने दीजिए। जब एक डेढ़ मिनट तक ये एक तरफ से सिक जाएं तो आप इन्हें पलट दें। ये देखिए जब मैं इन्हें पलट रही हूँ तो आप देख सकते हैं नीचे से कलर कितना बढ़िया आया है। लाइट गोल्डन ब्राउन ये नाश्ता दिखाई दे रहा है जो बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पर मैंने सारे पीसेस पलट दिए हैं। अब दूसरी तरफ से भी इसी तरीके से इन्हें सिकने दें और उसके बाद अलट पलट कर इन्हें बहुत ही अच्छा डार्क ब्राउन होने तक इस तरीके से सेक कर तैयार करें। ये देखिए हमारा नाश्ता बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयार है, कलर अच्छा आया है, बहुत ही क्रिस्पी बन चुका है। तो बस इसे मैं निकाल लेती हूँ। इसी तरीके से दूसरा बैच भी आपको फ्राई कर लेना है। तो अब इस नाश्ता को मैंने Tomato सॉस के साथ सर्व किया है। आप चाहें तो हरे धनिए की चटनी के साथ भी इसे खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है, बहुत ही झटपट बनके तैयार हो जाता है। आप इसे बच्चों के लंच बॉक्स के लिए भी तैयार कर सकते हैं। घर में कोई गेस्ट आ जाए तब भी आप फटाफट से ये बहुत ही डिलीशियस नाश्ता बना सकते हैं। अब मैं आपको इसे तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही बढ़िया। रेसिपी पसंद आई तो लाइक कमेंट शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस और ऑल पर ज़रूर क्लिक करें।